Hey guys, मैं हूँ नास और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल SketchUp Hindi पे तो आज मैं ये staircase बनाने वाला हूँ, साथ मैं ये जाली मैंने कैसे बनाई है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ ठीक है, तो ये बहुत इंस्ट्रेस्टिंग वीडियो है और इसमें हमने दो अलग-अलग plugins का यूज किया है एंड उसके बाद इसे easily बनाया है, ठीक है, साथ में मैंने एक question भी छोड़ाया आपके लिए अगर आप उसे कर पाते हैं, तो आप मझे जरूर बताएं, तो चलिए, शुरू करते हैं इसे जल्दी से तो सबसे पहले मैंने दो चीजे बना ली है, एक तोखी अस्टेयर, नॉर्मल अस्टेयर बनाई है, ठीक है और दूसरी मैंने ये एक जाली बना ली है, ठीक है बना सकते हैं, ठीक है, बस मैंने उसमें एडिट क्या क्या है, कि इसके ऊपर की चीजे, जैसे ये नीचे आप देख सकते हैं, तीनों साइड से ये स्ट्रेट है, तो मैंने इन चीजों को कट कर दिया है, पहले ही, ताकि ऊपर मुझे रैंडम शेफ मिल सके हैं, ठीक है तो ये दिखें, मैंने एक ये बना लिया, और एक ये है, तो हम इसी की मदद से, और तीसरा जो हमारा है शेफ बेंडर, उसकी मदद से, एक राउंड स्टेरकेस बनाएंगे पूरी, ठीक है, ये शेफ बेंडर की मदद से, आप थोड़ा बहुत वो कर सकते हैं, और साथ में हम इसे भी रखेंगे, ठीक है, तो चलिए सुरू करते हैं, जल्दी से, तो सबसे पहले क्या करता हूं, मैं इस से लिए दोनों को एक जगा कॉपी कर लेता हूं, एक और, ठीक है, तो इसे पीछे कर लेते हैं, ताकि जब हमें जोद पढ़े, तो फिर से हम यूज कर सकें, स इस प्लग इन का नाम है, ट्रू बेंड, ठीक है, तो इसके बाद आपको इसे सेंटर से सलेक्ट करना है, और आप देखे इस तरीके से आप इसे खीच सकते हैं मैक्सिमम आप round stair बना सकते हैं मैं इसे यहाँ पर commit करूँगा तो आप देख सकते हैं यह पूरी तरीके से round है 360 जहां से आपने start किया वहां से बना सकते हैं और उससे कम आप जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं फिर से हम एक बार कर लेते हैं इसे तो यह देखिए 360 आप देखेंगे साथ में उपर से तो आपको idea भी लेगा यह देखें नीचे angle भी साथ के साथ आपको दिख रहा है कि कितने का angle बन रहा है तो मैं इसे क्या कर रहा हूं यहाँ पर कि 300 का बना लेते हैं मैं 300 एंटर करूंगा और right click करके commit करूंगा ठीक है तो यह हमारा बन गया staircase तो easily बन गया ठीक है अब रह गया है इस जाली को इसके साथ में कैसे हम set कर सकते हैं ठीक है तो उसके लिए मैं क्या करूंगा कि जो इसके नीचे की edges है यह आप देख रहा है मै line edges को यूज करूंगा अपने उसमें ठीक है तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं इसके नीचे जो भी यह कि लाइन से इन्हें हटा ले रहा हूं ताकि यह थोड़ा स्मूब दिखें अब क्या कर रहा हूं मैं कि यह जो line है इसके या ऐसे select करके दोनों side के ठीक है अंदर और बाहर क्योंकि हमें दोनों side जाली लगानी है तो हम दोनों को copy करके side में कर लेंगे कंट्रोल सी करके बाहर हम कंट्रोल भी कर लेते हैं ठीक है अब क्या करना है कि इस से इनसे अलग करना है क्योंकि हमें steps के जो तनी है हमें सिर्फ नीचे वाला arch चाहिए और दूसरे में भी यही चीज़ है select delete किया ओपर भी delete और अब इनसे triple click की मदद से सब्स तो अब क्या हुआ है न कि हमें दोनों के outer edges मिल गया है जिससे हमें से बेंडर की वहदत से हम इसली से बना सकते हैं ठीक है तो यह मैंने जाली को select किया इसके आगे एक straight line बना लेते हैं कि यहां पर ठीक है इससे select किया से बेंडर पर जाएंगे तो यह मुझे straight line इसकी select करने के लिए बोलेगा तो यह देखिए जो मैंने अभी line डाली थी उससे select किया अब यह कह रहा है कि कर्व लाइन पर आप जाओ तो जो यह कर्व लाइन है यह देखिए मैं इससे select करूंग ठीक है जैसे select करूंगा थोड़ी देर wait करना है और थोड़ी देर में अपने आप वहां पर यह बन के generate होगा ठीक है यह देखिए यह आपको एक shape दिख रही है तो इस पर जैसे यह आता है फिर मैं एंटर कर दूंगा तो यह देखिए यह generate हो चुका है ठीक है आप देख र तो यह देखिए यह भी बन चुका है ठीक है अब inner और outer मुरे पास shapes भी बन चुका है मैं इन्हें क्या करता हूं थोड़े जो smooth लग रहे हैं मैं इनके edges को sharp कर देता हूं ठीक है तो यह देखिए अभी थोड़ा सा अजीब लग रहा है क्योंकि lines है कोई problem नहीं है इन दोनों को हम group बना लेते हैं पहले में group और हम इससे सीधे एस्टेयर के पास ले जाएंगे और पेस्ट कर देंगे कि यह देखूं ठीक है तो यह थोड़ा अंदर बाहर हो गया है तो अब इसे एक एक करके उठाएंगे और थोड़ा सा आपको हो सकता है scale करना पड़े या edit बगरा करना पड़े तो आप कर सकते हैं क्योंकि आपको सिर्फ दिखाना है ठीक है आपको सिर्फ client को एक तरीके से समझाना होता है कि हम क्या कर रहे हैं ठीक है तो ये देखिए ये दोनों तरीके से सेट हो चुका है दोनों थोड़ा बहुत आगे पीछे हुआ पड़ा है तो इसे आप कर सकते हैं ठीक है या फिर आपको शुरू में ही टूबेंड जब आप यूस करेंगे शेफ बेंडर तो उससे में शेप बन के तयार हो गया तो अब मैं क्या कर रहा हूं कि इन चीजों को अब को समझ में आ गयो कि क्योंकि यहां पर बहुत ही कम चीजेंगे जो आपको बताने वाली है ठीक है आपको यहां पर सिर्फ दो चीजे यूज करनी थी एक तो आपको दुब एक और तरीका है जिससे ये बन सकता है इससे भी आसान तरीके से लेकिन future नहीं हो रहा था जब ़िमन उसे करा रहा था वह प्रॉब्ब्लम कर रहा था ठीकह कैं तो मैं क्या करता हूं कि मैं अभी बताता हूं क्या था और इन दोनों को हटा देता हूँ, अभी मैं बताऊंगा कि मैं क्या कोशिश कर रहा था, जो कि मुझसे नहीं हो रहा था, आप अपने लैप्टॉप में करके देखे, या अपने कम्प्यूटर में करके देखे, अगर वो एक बार में हो जाता है, तो हमें इतनी जहन्जट करने के भी जोगत नहीं पड़ेगी, ठीक है, तो अभी सबसे पहले मैं बता देता हूँ, कि वो क्या चीज़ है, ठीक है, तो जैसे कि सुरू में हमने ये शेव बनाए था, और ये जो हम जाली लेके आये थे, उससे डाइरेक्ट यहाँ पर हम रखे हैं, ठीक है, एक साइड में य मैं इससे क्रेटि कर सकता हूँ, बाकि आगे बढ़ता है हम अभी के लिए मैं इससे यहाँ से भटा देता हूँ, और अब फिर अब क्या करना है आपको आप एक सेट कर लिजे जैसे आपको देखना है जैसे माल लिजी कि एक व्यू मैं जो इसे रखता हूं ठीक है आपको कोई और एंगल रखना है तो आप वो भी रख सकते हैं उसके बाद आपको सिंपल क्या करना है आप जाएए अपने स्टा सब फिर क्या करना है कि यहां आईए अ और जो सकाई है उसे बंद कर देना बैक्वराउन्लों को बिलकुल ब्लैक कर देना है तो अब देखेंए यहां उसके साथ में और आपको वियूंव में जाना है और यहां से एकसी भी बझ दीना है ठीक है आप प्रॉप पर इस तरीके का है आप जब JPG निकालेंगे आपको यह चीज अपने सीन पर रहते हुए ही करना है ताकि जब भी आप अपने सीन पर आए तो इसली वो दिखें ठीक है मैं जाता हूं फिर से यहां से प्रोफाइल हटा दिया है एजेस हटा दिये और उसके बाद हम आते हैं अपने बैकरांड पर तो बैकरांड को fully black, OK, sky हटा दिया और उसके बाद view को भी यहां से हटा दिया एक्सेस अठा दिया और इसे सेव कर लेते हैं एंड साथ में अपडेट तो यह देखिए यह बिल्कुल उसी तरीके से बन चुकी है ठीक है हमारे सीन अपडेट हो चुका है तो यह देखिए इस तरीके से आप नॉर्मल से बना सकते हैं और फाइल एक्सपोर्ट करके आप इस कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में अपनी राय ज़रूर्द है बागे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू कि दूआ कीजियो में नेक्स वीडियो में प्ताइब करें दूब चाहर चीजिए और क्पिने करें करें दूआ के दूएर्जियों ग्राइब झाल झाल